अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ग्रुप थ्योरी और Symmetry Elements. Symmetry क्या होती है? Symmetry होती है कि किसी चीज़ में जो खूबसूरती पाई जाती है ना, उसे हम Symmetry कहते हैं। अब Symmetry हमारे पास केमिस्ट्री में क्या होता है, हमने इसमें देखना होता है कि हमारे जो कंपाउंड्स हैं और जो एलिमेंट्स हैं इनमें हमारे पास सिमेट्रीज़ पाई जाती हैं डिफरेंट तरह की, ठीक है। अब Symmetry तो हमने कह दिया कि हमारे एलिमेंट्स में पाई जाती हैं, लेकिन Symmetry बेसिकली होती क्या है? Symmetry बेसिकली होती है कंपाउंड को समझने के लिए जो हम उसके अंदर से इमेजिनरी प्लेन्स या एक्सिस ऑफ रोटेशन या फिर जो पास करते हैं ना इस तरह की चीज़ें, तो वो सब Symmetry के अंडर आ जाती हैं, ठीक है। अब Symmetry के एलिमेंट्स होते हैं, यानी Symmetry को हम जब अप्लाई करते हैं ना तो उसके ना कुछ पांच एलिमेंट्स होते हैं जिनका नाम होता है identity, Axis of Symmetry, ठीक है, जिसे हम प्रॉपर Axis of rotation भी कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास Plane of Symmetry भी होता है, Centre of Symmetry जिसे हम inversion भी कहते हैं, और Improper Axis of rotation. ये होते हैं हमारे Symmetry Elements. यानी कि हमारे पास जो भी कंपाउंड गिवन होता है ना, उस कंपाउंड के ऊपर हम ये पांच तरह के एलिमेंट्स अप्लाई करते हैं। मतलब उनके ऊपर ये इन पांच एलिमेंट्स को देखते हैं कि इनमें से कौन कौन से पांच एलिमेंट्स हमारे गिवन कंपाउंड में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। ये सब हम Symmetry में पढ़ते हैं, ग्रुप थ्योरी में पढ़ते हैं, ठीक है। ये हमारे पास जो पांच एलिमेंट्स हैं इन सबको हम डिटेल्स में आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन अगली बात यह है कि जब हमने इन पांच को अप्लाई करना है तो हम इनको अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। अब इनको अप्लाई करने के लिए ना हम जिन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं वो होती हैं Symmetry Operations. यानी कि हम Symmetry Operations के ज़रिए अपने गिवन कंपाउंड के ऊपर ये वाले एलिमेंट्स को अप्लाई करते हैं। अब ऑपरेशंस हम क्या कर सकते हैं कि हमारे पास inversion होता है, रोटेशन होता है, रिफ्लेक्शन होता है। यानी कि हमारे पास जो गिवन मॉलिक्यूल होगा हम उसकी रोटेशन करके देखेंगे, ठीक है। रोटेशन के बाद हम देखेंगे क्या उसमें inversion सेंटर एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। फिर हमने देखना है क्या उसके अंदर रिफ्लेक्शन प्लेन है या नहीं है। वैसे अगर आपको ये चीज़ें शुरू शुरू में मुश्किल लग रही होंगी, लेकिन ये बहुत आसान सी चीज़ें हैं। जिस तरह अब हम फॉर एग्जांपल हम चलते हैं अपने पहले Symmetry एलिमेंट की तरफ चलते हैं। पहला हमारा Symmetry एलिमेंट जो है वो है identity. Identity का मतलब क्या होता है? Identity का मतलब होता है एक जैसा होना। तो हमारे पास identity जो है, identity कहाँ पे एग्जिस्ट करती है? Identity आपके बेसिकली हर कंपाउंड में ही एग्जिस्ट करती है। Identity हमें क्या करना होगा, हमने गिवन मॉलिक्यूल को, गिवन कंपाउंड को 360 डिग्री की रोटेशन देनी है। 360 डिग्री रोटेशन मतलब कि हमारे पास जो गिवन कंपाउंड होगा 360 डिग्री रोटेशन के बाद वो बिल्कुल इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन में आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने यहाँ पे एक वाटर मॉलिक्यूल बनाया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे मेरे पास वाटर मॉलिक्यूल है ओ एच एच, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने अब छोटा सा वन भी लिखा हुआ है, छोटा सा टू भी लिखा हुआ है। अब ये वन और टू का यहाँ पे क्या मतलब है कि मैंने बस डिस्टिंग्विश करने के लिए लिखा हुआ है कि ये मेरा एक एच है, ये मेरा एक एच है, ये मेरा दूसरा एच है, ठीक है। असल में यहाँ पे मतलब हैं दोनों सेम ही एच हैं, ठीक है। अब हमने क्या किया कि जब हम इसको 360 डिग्री रोटेशन देंगे इस मॉलिक्यूल को, हम इस एक्सिस के अलोंग इस एक्सिस के अलोंग अगर मैं इसको 360 डिग्री रोटेशन देता हूँ इस मॉलिक्यूल को, तो क्या होगा, मेरे पास जब 360 डिग्री रोटेशन दूंगा तो मेरे पास बिल्कुल इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी ना। तो मैं आपको इसमें देख के भी बता, मतलब आपको करके भी दिखाता हूँ इसमें क्या होगा। अब ये देखें हमारे पास क्या होता है यहाँ पे।
हमारे पास जो वाटर होता है उसका बेंट स्ट्रक्चर होता है ना, ये देखिए जिस तरह मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, हमारे पास जो वाटर है उसका बेंट स्ट्रक्चर है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ले आता हूँ कि ये मेरे पास जो है ये एक वाटर मॉलिक्यूल है। अब वाटर मॉलिक्यूल में मेरे पास ये वाला जो है ये मेरा एक हाइड्रोजन है, ठीक है। इसी तरह जो ये है ये वाला मेरा दूसरा हाइड्रोजन है और ये जो है ये मेरा ऑक्सीजन एटम है, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे क्या करना है कि Identity में मुझे 360 डिग्री रोटेशन देनी है। अब मैं 360 डिग्री रोटेशन किस एक्सिस में से दे सकता हूँ? यहाँ तो मैं इस एक्सिस में से देता हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको एक्स एक्सिस कहता हूँ तो यहाँ तो मैं इसको 360 डिग्री रोटेशन यहाँ से दे सकता हूँ, ठीक है। यहाँ तो मैं मतलब अगर मैं यहाँ से इसको 360 डिग्री रोटेशन देता हूँ तो मैं आपको भी दे के दिखाता हूँ। ये देखिए, अगर मैंने यहाँ से 360 डिग्री रोटेशन दी तो क्या होगा, मेरा मॉलिक्यूल ऐसे घूमने के बाद पूरा अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाएगा, ठीक है। तो यानी मैंने इसको कौन सा Axis of rotation दिया, मैंने इसको ये वाला Axis of rotation दिया, मैंने इसको यहाँ से रोटेशन दी है, इस जगह से रोटेशन दी है। या फिर मैं इसको इस जगह से भी रोटेशन दे सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको इस जगह से रोटेशन देता हूँ कि ये देखिए, अगर मैं इसको यहाँ से रोटेशन देता हूँ, यहाँ से अगर मैं इसको रोटेशन देता हूँ, मैं इसको ऑक्सीजन को पकड़ूंगा और मैं इसको ऐसे रोटेशन दूंगा। देखें ये इतनी मेरी हुई 180 डिग्री की रोटेशन। अगर मैं इसको दोबारा 180 देता हूँ और ये देखें मेरा ब्लैक वाला जो था हाइड्रोजन वो वापस अपने ब्लैक वाले की जगह पे आ गया ना। तो मेरे पास टोटल कितनी डिग्री रोटेशन हुई, टोटल मेरे पास 360 डिग्री। मैंने इसको क्या किया, 360 डिग्री रोटेशन दी तो मेरे पास बिल्कुल इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ गई वापस, ठीक है। तो मेरे पास ये आ गया इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन का। तो हमने Identity में क्या करना होता है, हमने कुछ भी नहीं करना, मतलब यही बात है कि 360 डिग्री रोटेशन तो हमारे पास जैसे मर्जी 360 डिग्री रोटेशन दो दे को देंगे, मतलब जिस प्लेन में भी इसको 360 डिग्री, जिस Axis of rotation पे भी इसको 360 डिग्री रोटेशन देंगे, हमारे पास बिल्कुल इनिशियल मॉलिक्यूल आ जाएगा वापस। लेकिन अब हमारे पास देखें, अब आपको लगता होगा कि हमारे पास जो ये जो होती है Identity हर मॉलिक्यूल में एग्जिस्ट करती है, लेकिन हर मॉलिक्यूल में Identity एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं लाइक जिनका हम बात करते हैं कि रेडियो एक्टिव, ठीक है। अब रेडियो एक्टिव में क्या होता है, रेडियो एक्टिव में उनका जो आ, होता है कंपाउंड होता है, कंपाउंड डिके होता रहता है ना। तो ऐसे एलिमेंट्स में अगर हम आ, देखें Symmetry कि जब तक हमने उसको 360 डिग्री रोटेशन देनी होती है तो 360 डिग्री रोटेशन के दरमियान ही वो डिसइंटीग्रेट होके अपने दूसरे एलिमेंट्स में चेंज हो जाते हैं, ठीक है। मतलब हमारे पास अगर पूछा जाए ना कि Identity किस में एग्जिस्ट नहीं करती, तो Identity वाला जो ऑपरेशन है, Identity वाला जो Symmetry एलिमेंट है, वो सिर्फ और सिर्फ रेडियो एक्टिव मटीरियल में एग्जिस्ट नहीं करता, बाकी दुनिया जहान के हर मॉलिक्यूल में एग्जिस्ट करता है। अब वहाँ पर क्यों एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि वहाँ पर देखें कि हमारे पास जो होता है रेडियो एक्टिव एलिमेंट, जब तक हमने उसको थ्री डिग्री की रोटेशन पूरी करनी है, जब हमने उसकी रोटेशन स्टार्ट की, हमने जब उसकी 360 डिग्री जब तक रोटेशन पूरी करनी है तब तक वो जो एलिमेंट होता है ना वो डिके होके वो डिसइंटीग्रेट होकर दूसरे एलिमेंट्स में तब्दील हो चुका होता है ना, तो वो हमारा जो होता है वो एग्जिस्ट नहीं करता होता, तो उसमें हमारी Identity एग्जिस्ट नहीं करती। तो अब हम बात करते हैं हमारे अगले Symmetry एलिमेंट की, जो है Axis of rotation, ठीक है। अब हमारा जो सेकंड Symmetry एलिमेंट है वो क्या है, Axis of rotation, जिसे हम सी एन से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास जो सेकंड जो Axis of rotation है, इसमें हमने क्या करना होता है, इसमें हमने रोटेशन देनी होती है, ठीक है। ये भी हमारा रोटेशन के ऊपर ही सारा डिपेंड करता है जो हमारा Axis of Symmetry है। अब यहाँ पे देखें कि हमने यहाँ पे जो हमारा एन होता है ना वो होता है ऑर्डर ऑफ Symmetry.
अब ये जो है ना, ये सी, इसको हम सी एन से रिप्रेजेंट करते हैं। जो एन है ये हमारा होता है ऑर्डर ऑफ रोटेशन होता है। जो हमारा एन होता है ना वो होता है ऑर्डर ऑफ रोटेशन। एन को फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं कि एन को फाइंड करने के लिए जो हमारा तरीका होता है, हम लिखते हैं N is equal to three sixty divided by theta, ठीक है। यानी कि थीटा वो एंगल होगा जिस पे आपने रोटेशन देनी है और यहाँ से आपको मिलेगा एन, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें इसमें क्या होगा। हमारे पास Axis of Symmetry का जो पहला रूल है वो ये है कि जब हम रोटेशन दें, रोटेशन देने के बाद हमारे पास जो मॉलिक्यूल है उसकी इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन अचीव हो जाए, ठीक है। अब देखें इसमें कैसे होगा कि फॉर एग्जांपल मैं वाटर मॉलिक्यूल लेता हूँ यहाँ पर वापस, ठीक है। अब वाटर मॉलिक्यूल मैंने लिया, अब वाटर मॉलिक्यूल में मेरा एक हाइड्रोजन में जो मैंने ब्लैक मार्क किया हुआ है, दूसरे हाइड्रोजन को मैंने वाइट ही रखा है, ठीक है। मतलब सिर्फ मैंने डिस्टिंग्विश करने के लिए दोनों को डिफरेंट कलर्स दिए हैं। अब जो मेरा दरमियान में ये ऑक्सीजन है, ये बड़े वाला जो एटम है ये मेरा ऑक्सीजन है, यहाँ पे मेरा एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे मेरा दूसरा हाइड्रोजन है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको देता हूँ रोटेशन। अब मेरे पास कौन कौन से एक्सिस अवेलेबल है, मैं इसको यहाँ से पकड़ के रोटेशन दे सकता हूँ, ठीक है। यहाँ से पकड़ के रोटेशन दूंगा तो मेरा ये ऐसे वन एटी डिग्री पर ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो वन एटी डिग्री पर क्या हुआ, मेरे जो दोनों ऊपर चले गए, तो क्या ये इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन जैसी है? बिल्कुल भी नहीं, ये बिल्कुल हमारी डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन आ चुकी है, ठीक है। अब डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन मतलब कि पहले जो हमारी इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन थी उस ऑक्सीजन नीचे थे, अब जो हमारी नई कॉन्फ़िगरेशन है उस तो हम कहेंगे इसके अंदर आ, मतलब इस एक्सिस के अलोंग तो हम रोटेशन नहीं कर सकते, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अब हम एक्सिस चेंज करके देख लेते हैं। अब हम एक्सिस चेंज करते हैं। अब मैं फॉर एग्जांपल इसको इस एक्सिस के अलोंग घुमाता हूँ, ठीक है। अब अगर अगर मैं इसको ऑक्सीजन से घुमाता हूँ, ठीक है, अब मैं ऑक्सीजन में घुमा रहा हूँ, देखिए हमारा जो है यहाँ पर ब्लैक इस साइड पे है हमारा और वाइट हमारा इस साइड पे। अगर मैं इसको इस एक्सिस के अलोंग ऑक्सीजन को पकड़ के वन एटी डिग्री रोटेशन देता हूँ, ये देखें, ठीक है, हमारी जो न्यू कॉन्फ़िगरेशन अचीव हुई है वो बिल्कुल इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन जैसी है ना। तो मैं क्या कहूँगा कि यहाँ पे मेरा 180 डिग्री का Axis of Symmetry एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो अब मुझे नेक्स्ट क्या करना है, अब मुझे ये देखिए मैंने क्या कहा था, मेरा यहाँ पे 180 डिग्री एग्जिस्ट कर रहा है, क्योंकि अगर मैं इसको 180 डिग्री रोटेट, रोटेट करता हूँ अपने मॉलिक्यूल को तो मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन अचीव होती है। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, 360 को जो है ना, मैं अपना जो 360 है मेरा उसको मैं डिवाइड करूँगा 180 से, तो मुझे क्या मिलेगा, ऑर्डर ऑफ रोटेशन, जिसे मैं कहूँगा 360 डिवाइड बाय 180, आंसर क्या होता है 2। तो मैं क्या कहूँगा, इसमें मेरा सी एन जो था, अब सी एन क्या कहलाएगा यहाँ पे, सी टू, यानी कि मेरे वाटर में सी टू एग्जिस्ट करता है, क्योंकि जब मैंने इसे वन एटी डिग्री रोटेशन दी तो मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ गई, ठीक है। अब इसी तरह हमारे पास जो मॉलिक्यूल होता है उसके अंदर सी टू भी एग्जिस्ट करता है, सी अब और और भी तरह तरह के मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें सी टू भी होगा, सी थ्री भी होगा, सी फोर भी होगा, सी फाइव भी होगा। तो अब हम आगे चलते हैं अपने सी टू से सी थ्री की तरफ। तो ये तो थी हमारी C two rotation. C two rotation में आपने देख लिया कि हमने क्या किया कि हमने थ्री सिक्सटी हमने हमने दी वन एटी डिग्री की रोटेशन, ठीक है। अब हम मूव ऑन करते हैं हमारी सी थ्री में। अब जैसे कि आप लोग सी थ्री से लग रहा होगा कि हम देखते हैं कि सी थ्री क्या होता है। अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ सी थ्री, ठीक है। सी थ्री के लिए ना मुझे कोई ऐसा मॉलिक्यूल लेना पड़ेगा जिसमें मेरा सी थ्री एग्जिस्ट करता हो। तो मैं सी थ्री के लिए जो मॉलिक्यूल लेता हूँ वो है मेरा बी F three. अब बी एफ थ्री जो होता है ना, इसके हर एफ के दरमियान मतलब ये कितना हमारा एंगल होता है, 120 डिग्री का एंगल होता है ना। इस एफ और इस एफ के दरमियान, इस एफ और इस एफ के दरमियान, इस एफ और इस एफ के दरमियान, तीनों के दरमियान one eighty, one, one twenty, one twenty और 120 डिग्री का हमारे पास होता है एंगल। अब बी एफ थ्री का बेसिक स्ट्रक्चर कैसा होता है? बी एफ थ्री का जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है ना, वो होता है ट्राइगोनल प्लेनर। तो अब मैं आपके सामने अगर बी एफ थ्री का स्ट्रक्चर लेके आता हूँ तो मेरा बी एफ थ्री का स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल ऐसा, ठीक है। यानी कि ये देखिए हमारे पास क्या है, ये एक ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर है, यानी ये दरमियान में मेरा बी है और ये मेरा एक फ्लोराइड, ये मेरा दूसरा फ्लोराइड, ये मेरा तीसरा फ्लोराइड, बिल्कुल ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर है। इस तरह इस वाले और इस वाले फ्लोराइड के दरमियान 120 डिग्री होता है, इसमें इस तरह इसमें और इसके दरमियान 120 डिग्री होता है, इस तरह इस वाले और इस वाले के दरमियान भी 120 डिग्री का एंगल होता है। अब मैं यहाँ पे कौन कौन से एंगल ले सकता हूँ? फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं देखता हूँ कि मैं यहाँ से लेता हूँ सीधा ऊपर से नीचे को, ये वाला Axis of rotation अगर मैं लेता हूँ, ठीक है, बिल्कुल ऊपर से नीचे को, यहाँ से मैं अगर Axis of rotation लेके इसको ऐसे घुमाता हूँ, ठीक है, तो मेरे पास देखिए क्या सीन होगा कि मैंने अगर इसको लिया Axis of rotation ऐसे, ठीक है, अब मैंने इसको रोटेशन दी, कितनी रोटेशन दी, 120 डिग्री की। अब मैंने जब 120 डिग्री की रोटेशन देनी है ना, तो मेरे पास जो ये वाला फ्लोरीन है, ये वाला फ्लोरीन इसकी जगह पे आ जाएगा, ये वाला फ्लोरीन इसकी जगह पे आ जाएगा और ये वाला फ्लोरीन इसकी जगह पे आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको 120 डिग्री की रोटेशन देता हूँ ना, तो मेरा जो है ना एटम ऐसा बन, जो मेरा है ना वो ऐसा बन जाएगा जो स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब देखिए कि हमारे पास क्या हुआ, मैं वापस इसको उसी कॉन्फ़िगरेशन में सबसे पहले लेकर जाता हूँ। ये मेरी इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन थी ना, मेरे पास क्या है कि ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन और ये फ्लोरीन, तीन फ्लोरीन है ना मेरे पास। अब जब मैं इसको घुमाऊंगा तो मेरा ये वाला फ्लोरीन जो है इसकी जगह आ जाएगा, ये वाला फ्लोरीन इसकी जगह आ जाएगा और ये वाला फ्लोरीन इसकी जगह। अब देखेंगे मैं इस वाले फ्लोरीन को 120 डिग्री की रोटेशन दी, मतलब अपने मालिक्यूल को 120 डिग्री रोटेशन दी, तो मेरे पास जो है वो देखें अगला वो वाला फ्लोरीन इसकी जगह पे आ गया, ये वाला इधर चला गया, ये वाला इधर चला गया। तो इसमें हमारे पास देखें जो इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन ऑब्टेन होगी ना वापस, अब मैं दोबारा से इसको अगर 120 डिग्री की रोटेशन देता हूँ, तो दोबारा से अगर मैं 120 डिग्री की रोटेशन देता हूँ तो वो जो अगला फ्लोरीन अगले की जगह पे चला गया, उससे अगला उसी के लिए, ठीक है। अब देखेंगे अगर मैं इन दो इन सबको अलग अलग मार्क कर देता हूँ, देखें मैं इनको अलग अलग मार्क करके बताता हूँ आपको। अब देखें कि मैंने क्या किया, मैंने एक फ्लोरीन को ब्लैक मार्क कर दिया, दूसरे फ्लोरीन को मैंने ब्लू मार्क कर दिया है, ठीक है, और तीसरा फ्लोरीन मेरा वाइट है। अब देखिए मैं इसको अगर 120 डिग्री रोटेशन देता हूँ तो मेरा ब्लैक वाला फ्लोरीन इसकी जगह आ जाएगा, ये वाला फ्लोरीन इसकी जगह आ जाएगा, ठीक है, ये मेरी रोटेशन ऐसे हो जाएगी, ठीक है, और मुझे बिल्कुल इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे ऑब्टेन हो रही है, ठीक है। अगर मैं दोबारा से इसको देता हूँ वन ट्वेंटी डिग्री की रोटेशन, तो ये देखें मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ रही है। मैं दोबारा से 120 डिग्री की रोटेशन देता हूँ तो मेरे पास फिर से इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ रही है, ठीक है। अब मेरा स्टार्टिंग में क्या था, ब्लैक था ना यहाँ पे मेरा स्टार्टिंग में, अब अब एंड में क्या हुआ कि एंड में भी मेरा ब्लैक यहाँ पे आ गया और ब्लू यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने 120 डिग्री की रोटेशन दे रहा हूँ ना इसको, तो मैं 120 डिग्री रोटेशन में कितनी दफ़ा दी, मैंने तीन दफ़ा दी। अब मैं इसको बना के भी दिखाता हूँ कि अगर मैं इसको पहले दी 120 डिग्री की रोटेशन, यानी कि मैंने इसको क्या दिया, इसको मैंने सी थ्री दिया, तो अगर मेरा ये पहला फ्लोरीन था, ये मेरा दूसरा फ्लोरीन है, ये मेरा तीसरा फ्लोरीन है, ठीक है, तो क्या होगा कि ये फ्लोरीन इसकी जगह आ जाएगा, ये इसकी जगह आ जाएगा, ये इसकी जगह आ जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, ये एफ थ्री इसकी जगह आ गया, एफ थ्री, और एफ वन जो है वो आगे चला गया, और F2 है वो F3 की जगह पे आ गया, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, मैंने इसको सेकंड टाइम इसको मैंने दिया 120 डिग्री की रोटेशन, ठीक है। अब जब मैंने दोबारा इसको 120 डिग्री की रोटेशन दी तो अब क्या होगा कि मेरे पास ये F2 इसकी जगह आ जाएगा, F, जो F2 है वो इसकी जगह आ जाएगा, F3 इसकी जगह आ जाएगा, F1 इसकी जगह चला जाएगा, ठीक है। अब मेरा F1 जो है वो ऊपर चला गया और F2 जो है वो इधर आ गया और जो मेरा F3 है वो इसकी जगह पर चला गया, ठीक है। अब मैंने दोबारा इसको अगर 120 डिग्री की रोटेशन दी तो अब क्या होगा कि मेरा F3 ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और देख लेते हैं अब इसको, F3 गया ऊपर, ठीक है, मेरा F3 ऊपर चला गया, F1 इधर आ गया, F2 इधर आ गया, F1 मेरा इधर आ गया और F2 मेरा इधर आ गया। तो अब ये देखें कि मेरी ये वाली कॉन्फ़िगरेशन, ये वाली कॉन्फ़िगरेशन, ये वाली कॉन्फ़िगरेशन, ये वाली कॉन्फ़िगरेशन सारी एक जैसी ही है। अब यहाँ पे आपको एक कॉन्सेप्ट आएगा आइडेंटिकल और इक्विवेलेंट का। आइडेंटिकल होता है बिल्कुल सेम, इक्विवेलेंट होता है एक जैसी होना। अब आइडेंटिकल कॉन्फ़िगरेशन ये वाली है जिसमें हमारा इनिशियल फ्लोरीन और ये वाले फ्लोरीन सारे एक एक अपनी अपनी जगह पर वापस पहुँच गए। ये है हमारी आइडेंटिकल कॉन्फ़िगरेशन, यानी ये वाली कॉन्फ़िगरेशन और ये वाली कॉन्फ़िगरेशन आपस में आइडेंटिकल है, लेकिन ये वाली कॉन्फ़िगरेशन जो है बाकी अंदर वाली कॉन्फ़िगरेशन है इक्विवेलेंट, यानी है एक जैसी लेकिन बिल्कुल आइडेंटिकल नहीं कह सकता मैं इनको, क्योंकि इनमें हमारा जो पहले वाला फ्लोरीन था अब ये वाला फ्लोरीन इधर पहुंच चुका है ना इस वाले में, ठीक है। तो मतलब ये मेरी आइडेंटिकल नहीं है, ये मेरी इक्विवेलेंट है, हैं बिल्कुल वैसी ही, लेकिन बस इनमें थोड़ा सा ये है फ्लोरीन का डिफरेंस है, ठीक है। तो ये थी हमारी सी थ्री रोटेशन। लेकिन आप ये देखें कि हमारा जो ये वाला मॉलिक्यूल है इसमें सी थ्री के अलावा और भी Axis of rotation exist करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ से इसी वाले फ्लोरीन को लेता हूँ, मैं इसी वाले जो है मेरा कंपाउंड इसी को मैं लेता हूँ कि इस वाले कंपाउंड को अब आप देखेंगे हमारे पास क्या है कि ये मेरा वही बी है, ये मेरा एक फ्लोरीन, ये मेरा दूसरा फ्लोरीन, ये मेरा तीसरा फ्लोरीन। मैंने इसको यहाँ से रोटेशन दी तो मेरे पास, अगर मैंने इसको यहाँ से ऊपर से रोटेशन दी तो मेरे पास कौन सा एक्सिस आया, सी थ्री एक्सिस आया, लेकिन इसमें सी टू भी एग्जिस्ट करता है। अब सी टू कैसे एग्जिस्ट करता है, अगर मैं इसको रोटेशन जो है, रोटेशन को इधर से देने की बजाय मैं यहाँ से रोटेशन दूँ अगर, ठीक है, यानी मैंने पहले Axis of rotation कौन सा रखा था, मैंने पहले मैंने पहले जो Axis of rotation रखा था वो रखा था मैंने ये वाला, ठीक है। अगर मैं इसको अब रोटेशन देता हूँ यहाँ से इस वाले Axis of rotation पे, ठीक है, तो इस वाले Axis of rotation में मैं घुमाता हूँ, ऐसे घुमाता हूँ अगर मैं इसको, ठीक है, तो ये देखें इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन। अब मैंने रोटेशन कितनी दी है, मैंने इसको 180 डिग्री की रोटेशन दी है ना, ठीक है। अब देखें मैं इसको वापस उसी पे लेके आता हूँ। अब मैंने क्या किया, इस वाले के लॉन्ग अगर मैंने इसको 180 डिग्री रोटेशन देता हूँ तो मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ जाती है, तो मतलब इसमें C2 भी एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे इस वाले के लॉन्ग C2 exist कर रहा है। इसी तरह अगर मैं इस वाले के लॉन्ग C2 देता हूँ, ठीक है, इस वाले के लॉन्ग मैं देता हूँ C2, अगर मैं इस वाले के लॉन्ग C2 देता हूँ, ये देखें ये मैंने C2 दिया तो इसके लॉन्ग मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ रही है, तो मतलब ये भी यहाँ पे भी मेरा C2 exist करता है। अब मैं देता हूँ तीसरे वाले, इस वाले फ्लोरीन के लॉन्ग में देता हूँ C2, ठीक है। तो अब देख लेते हैं, अगर मैं इसके लॉन्ग C2 देता हूँ, ये मैंने दी C2, ठीक है, तो मेरी इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ गई ना यहाँ पे भी, तो मतलब यहाँ पे मेरा C2 exist करता है। तो टोटल हमारे पास तीन C2 exist कर रहे हैं यहाँ पे, और हमारे पास एक C3 axis, मतलब एक एक्सिस हमारा ऐसे एग्जिस्ट करता है जिसमें हमारा C3 है, और एक हमारा एक्सिस ऐसे एग्जिस्ट करता है जिसमें हमारा C2 available है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बता दिया कि हमारे पास BF3 में हमारे पास एक C3 available है और हमारे पास तीन C2 axis available है, ठीक है। अब मैं चलता हूँ C4 की तरफ।
अब जो हमारा सी फोर एक्सिस होता है ना, देखिए अब मैं बताता हूँ कि सी फोर में हमने क्या करना है। सी फोर में हमने क्या करना है, अच्छा पहले सी थ्री है ना, सी थ्री में हम पहले वो एन वाला ऑर्डर वाला फॉर्मूला लगाते हैं, N is equal to three sixty by theta. अब थीटा हमने यहाँ पे रोटेशन कितने की दी थी, थ्री सिक्सटी डिवाइडेड बाय हमने रोटेशन कितने की दी थी, हमने रोटेशन दी थी वन ट्वेंटी डिग्री की, तो हमने यहाँ पे वन ट्वेंटी पुट करना है। तो one twenty three sixty divide by one twenty हमारा आंसर आएगा थ्री, तो ये हो गया हमारा सी थ्री। तो ये हमारा जो हमने जो पढ़ा ये हमारा सी थ्री है। अब सी फोर में देखें, सी फोर में हमने क्या करना है, N is equal to three sixty by theta. अब फोर के लिए पहले मैं एक मॉलिक्यूल आपको देता हूँ। अच्छा तो ये देखें ये हमारा जो सी फोर एक्सिस है अब, ठीक है, हमारा जो सी फोर होता है ना, सी फोर में हमने क्या करना है, N is equal to three sixty by theta, ठीक है, थ्री सिक्सटी बाय नाइन्टी degree, यानी हमें इसमें कौन सी रोटेशन देनी है, नाइन्टी डिग्री रोटेशन देनी है। मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ X E C L four की एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं देखता हूँ कि मेरा क्या क्या एग्जिस्ट करता है। X E C L four में अगर मैं इसको यहाँ से ऐसे रोटेशन देता हूँ ना, ऐसे रोटेशन देता हूँ एक्स ई सी एल फोर को, तो मेरा जो सी एल है इसकी जगह देगा ए सी एल, इसकी जगह देगा ए सी एल, इसकी जगह देगा। अब मैं आपके सामने मॉलिक्यूल लेके आता हूँ X E C L four का, ठीक है। अब ये देखें कि जो मेरा मॉलिक्यूल है ये वाला, ये मेरा X E C L four का मॉलिक्यूल है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि मैं यहाँ से इसको रोटेशन देता हूँ, तो ये वाला मेरा इसकी जगह देगा, ये वाला ये वाला एटम मेरा इसकी जगह देगा, ए सी एल इसकी जगह देगा, ये सी एल इसकी जगह आ जाएगा, ठीक है। मैं आपको रोटेशन देकर दिखाता हूँ कि मैं अगर मैं नाइन्टी डिग्री यानी सी फोर की रोटेशन दे रहा हूँ तो ये मेरा मॉलिक्यूल बिल्कुल ऐसे हो गया और इनिशियल कॉन्फिग्रेशन में आ गया वापस, ठीक है। तो मतलब इसमें सी फोर एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब सी फोर इसमें एग्जिस्ट कर रहा है। अब इसके अंदर सी फोर के अलावा और भी एग्जिस्ट कर रहे हैं, हमारे पास सी फोर के अलावा सी टू भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब वो सी टू कैसे एग्जिस्ट करता है वो मैं आपको बताता हूँ। सी टू हमारे पास कैसे एग्जिस्ट करता है। सी टू हमारे पास देखें कि अगर मैं इस वाले क्लोरीन को पकड़ के, इस वाले क्लोरीन को पकड़ के अगर मैं रोटेशन देता हूँ, ठीक है, इस वाले क्लोरीन को पकड़ के अगर मैं रोटेशन दूँ, ये देखिए मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। ये देखें ना कि अगर मैंने इस वाले इस वाले क्लोरीन को पकड़ा और इस वाले क्लोरीन के अलॉन्ग मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको 180 डिग्री रोटेशन देता हूँ, तो ये मेरी 180 डिग्री की रोटेशन आ गई और मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन है। इसी तरह मैं क्या करता हूँ, मैं इस वाले क्लोरीन को पकड़ के 180 डिग्री की रोटेशन देता हूँ तो मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आ गई और मेरे पास आ, बिल्कुल आ, ये भी यहाँ से भी सी टू एग्जिस्ट कर रहा है। इसी तरह मैंने क्या किया कि देखें पहले मैंने क्या किया, मैंने इस वाले क्लोरीन से पकड़ के रोटेशन दी, इस वाले क्लोरीन से पकड़ के भी रोटेशन दी, तो मेरे पास एक सी टू ये वाला हो गया, एक सी टू मेरे पास ये वाला हो गया। अब मेरे पास और सी टू कौन सा है कि अगर मैं यहाँ से Axis of rotation पास करता हूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ से Axis of rotation पास करता हूँ तो ये देखिए ये मेरा एक सी टू हो गया, ठीक है। अब इसी तरह अगर मैं क्या करता हूँ कि अगर मैं यहाँ से Axis of rotation पास करता हूँ तो यहाँ से भी मेरा सी टू एग्जिस्ट करेगा, ये देखें यहाँ से भी मेरा सी टू एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो अब मेरे पास टोटल कितने फोर सी टूज एग्जिस्ट कर रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। अब फोर सी टूज़ कौन कौन से हैं कि मेरे पास जो एक सी जो मेरे पास प्रिंसिपल एक्सिस है वो है सी फोर और जो मेरे पास सी टूज़ हैं वो मेरे सब्सिडरी एक्सिस में बिलोंग करते हैं। अब अगली बात ये है कि जो मेरा प्रिंसिपल एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस जो मेरा ये वाला है, प्रिंसिपल एक्सिस मेरा क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस वो एक्सिस होता है जहाँ पे मेरे एन की वैल्यू मैक्सिमम हो, ठीक है। अब मैंने देखे ना कि मेरा कौन सा एक्सिस था, मैंने यहाँ पे देखा मेरे पास सी टू था, मैंने यहाँ पे देखा मेरे पास सी टू था, मैंने यहाँ पे देखा मेरे पास सी टू था, लेकिन मेरे पास सी फोर वाला एक्सिस ये था, तो जिसमें मेरे पास एन की वैल्यू मैक्सिमम, जैसे मैंने सी फोर की बात की, एन की वैल्यू मैक्सिमम है, तो इस केस में मेरा जो होगा प्रिंसिपल एक्सिस कौन सा होगा, ये वाला मेरा प्रिंसिपल एक्सिस है, और बाकी जो उसके परपेंडिकुलर जितने भी एक्सिस हैं उन्हें हम कहते हैं सब्सिडरी एक्सिस कहते हैं, ठीक है। अब ये देखिए कि मेरे पास जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो है ये सी फोर। अब सी फोर में मेरा सी टू भी एक एग्जिस्ट करता है, मेरा इसके अलॉन्ग भी सी टू एग्जिस्ट करता है। वो कैसे एग्जिस्ट करता है कि अगर मैं इसके अलॉन्ग वन एटी डिग्री रोटेशन देता हूँ तो ये वाला मेरा एटम इसकी जगह आ जाएगा, ये वाला एटम इसकी जगह आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए अगर मैं इसको वन एटी डिग्री की रोटेशन देता हूँ तो मेरा वन एटी डिग्री रोटेशन के बाद ये ऐसे हो जाएगा और मेरे पास बिल्कुल इनिशियल कॉन्फिग्रेशन है ये, ठीक है। तो लेकिन ये हमारा क्या है, ये वाला सी टू आता है हमारा प्रिंसिपल एक्सिस के अलॉन्ग, ये वाला सी टू हमारा प्रिंसिपल एक्सिस के अलॉन्ग आता है और हम प्रिंसिपल एक्सिस के अलॉन्ग सी टू को कंसीडर नहीं करते, ठीक है। हमने क्या करना होता है, हमने सब्सिडरी एक्सिस के अलॉन्ग ही सी टू को कंसीडर करना होता है। हमारे पास सब्सिडरी एक्सिस में यहाँ पे हमारे पास फोर सी टू अवेलेबल है और प्रिंसिपल एक्सिस में हमारा एक सी फोर है, ठीक है। तो ये था हमारा X C C L four. आगे हम चलते हैं सी फाइव की तरफ, ठीक है। तो हमारे पास सी फाइव की एग्जांपल एग्जिस्ट करती है, वो मैं आपको अभी बता बना के दिखाता हूँ कि हमारे पास सी फाइव की कौन सी एग्जांपल एग्जिस्ट करती है। अच्छा, हमारे पास जो सी फाइव है, सी फाइव की एग्जांपल जो है मैं यहाँ पे बनाता हूँ कि मेरे पास जो सी फाइव है, सी फाइव में मेरे पास जो है मुझे क्या करना पड़ेगा सी फाइव में, सी फाइव जो है मैं कहता हूँ N is equal to three sixty divide by seventy two जो है ना वो मेरा होता है फाइव, ठीक है, three sixty divide by seventy two. तो मेरा सी फाइव के लिए मुझे सेवेंटी टू डिग्री रोटेशन वाला मॉलिक्यूल चाहिए और जो कि ये मेरा एक मॉलिक्यूल होता है इस तरह का, ठीक है। जो ये वाला मॉलिक्यूल है ना इसमें मेरे पास जो है 72, यानी इसमें इस मॉलिक्यूल में मेरे पास सी फाइव एग्जिस्ट करता है। अब मैं सी फाइव की एग्जांपल को एक्सप्लेन किए बगैर मैं सिक्स सी सिक्स पे चलता हूँ। सी सिक्स जो है वो है हमारी Benzene, क्योंकि सी फाइव एग्जांपल बहुत आसान है, ठीक है। अगर आपको ना समझे तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। बाकी सी सिक्स जो है, सी सिक्स का जो है उसमें मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ Benzene की, ठीक है। अब जो Benzene होती है हमारी, Benzene की शेप कैसी होती है, Benzene जो है उसकी शेप बिल्कुल ऐसी होती है, ठीक है। और एक बात याद रखिए, जो हम Symmetry होती है ना, Symmetry में हम डबल बॉन्ड को एज अ सिंगल बॉन्ड लेते होते हैं, हम एज अ डबल बॉन्ड को डबल बॉन्ड ही लेते होते हैं, हम डबल बॉन्ड को एज अ सिंगल बॉन्ड ही ले सकते हैं।
तो इंशाल्लाह Benzene हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्क्राइब करेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you and अल्लाह हाफिज़।